आरुन हमारे सहीयोगी हमारे साथ जुड़ चुके हैं आरुन हम तस्वीरों के जरीए देख पारे हैं कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी यहां पर पहुंच चुके हैं और किस तरह से इलाज और उपचार किया जा रहा है इस पर खास तोर पर उनकी पैनी नजर है बिल्कु जाएंगे वहां पर जो खायल हैं उनसे मुलाकात करेंगे इस बात को हम जानते हैं कि प्राइम मिनिस्ट नरें रिमोदी ऑस्पिटल साहिक पर पहुंचे हैं वहां पर जो खायल है और उनोंने उनसे बादशीश की है और पूली सिचुएशन को एक तर समझने के कोशिश की भी है ना भी है महिला है, बोजोर्ग जो भी वहां पे घाल है, प्रामिन सिर्ण मुरी से समझ रहे हैं क्या हुआ घरि कर कर, किया हुआ था, कहां से बैठे थे या है और ऐसconomicुछ हजिशन पर पहन पहुंचाया गया है, किन-किन दिक्कतों का आपको सामना करना पड़ा जिससे कि आगे Rescue of Operations कैसे बैटर हो सके तो प्राइम निस्ट की जो preliminary चीजे हैं वो इतरह से इन परिजनों से एक तरह से हैं पहुँची है दूर दर्शन नियूस की टीम लगातार इस खबर पर नजर बनाए हुए है आपको बता रहें कि प्राइम निस्ट नरेंद मोदी ने सुबही एक तरह से जो तमाम सेकोल्डर्स हैं टॉप गवर्मेंट ओफिशियल्स हैं उनके साथ बैट करके रिव्यू बैठक करी है उस रिव्यू बैठक के बाद में दुपहर में प्राइम मिनिस्ट नरेंद मोदी एक्सिदेंस साइट पर पहुँचे है और वहां पर उनने एक ग्राउंड सिच्वेशन को समझा है ग्राउंड सीरो पर जो लोग काम कर रहे थे इस रिव्यू बैठक को जानते हैं कि जो हाई लेवल कमिटी का गठन किया गया है जिसमें यह पता लगाने की बात कही गई है कि आखरीकार यह एरर कहां पर हुई जिसकी वैसे इसना बढ़ा ट्राजिक इंसिदेंट यहां पर हुआ है पिछले आठ नो साल में आप पाएंगे कि कैसे रेलवे ने यह कोशिश किया है और रेलवे इंक्रास्ट्रक्चर को प्रहतर किया गया है रेलवे इंक्रास्ट्रक्चर को दुरोग किया गया है जिससे कि जो यह उन्टूवर्ड इंसिदेंट पहले हुआ करते थे वो बिलक प्रधान मंत्री खुद सभी के पास जाते हुए और उनसे उनका हाल चाल जानते हुए किसी तरह कि उनको कोई तकलीफ तो नहीं है इस बात का साफ तोर पर ध्यान रखा जा रहा है और साथी साथ डॉक्टर से भी वो तुरंद परामश्ट लेते हुए नजर आ रहे हैं कि पीरों से भी नजर आ रहा है बिल्कुल पिक्चर स्पीक्स लाउडर देन वर्ड्स कहा जाता है और हम इस बात को जानते हैं कि जो डॉक्टर्स की टॉप टीम है उसको भी वहां साइट पर जो जो आप्ट अले जहां पर यह पेशिंस का इंटेक हो रहा है वहां पर उनको और इस समय पर प्राइम मिनिस्टर नरेन रगोदी हम जानते हैं कि डॉक्टर से जो खायल हैं उनसे इंटराक्ट कर रहे हैं इस पूरी जो एक ट्रैजिक इंसिटेंट हुआ है यहां पर एकवर्टीज हमने देखी है जो कि हम लगाता है देख रहे हैं दुपएर से जिसकी इसधेंट इंसिय्ट परदेख्टर हैं कि असफोण की पूइज होती है चैआरे वाही कि शॆतल हो जाता है कि आपको इमेडियेट घितर घंता है तर श्यफ-टेस व्हां पर कमी अबलेट की कमी हों पर थूलौए लोगें वाइज टनेंट करने के लिए दो बड़ी संक्या में लोग आ रहे हैं खाने पेनी की दिख्टता हूं इसे लोकल को आपे हैं वो पर चड़ करके वहां पर सही ओक रहे हैं तो इक हमेंटी का एक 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 आगल होता है जब इस तरह की तरास्थी हो जाती और कैसे एक बहुतर कोडिनेशन के साथ में काम करता है एडिन हैं उनसे इंट्रा किया बात्चीत की हर पहलू पर बात की या किरकार किनकिन दिख्टतों को आपको सामना करना पड़ा या पर किस किस तरह किया आपका टेक केर किया गया है तो इन तमाम चीजों को प्राइम निस सरे मोधी पर्फ हैं इंपुट लेते हुए इन खायलों से और डॉक्टर से भी बात्चीत करते हुए इंफ्रास्ट्रक्टर जो है उस लिहाद पे किस तरह के हीमन रिसॉर्ट की जरूत पड़ेगी पैरमेडिक्स की जरूत पड़ेगी या और और कितने लोगों किया जरूत पड़ेगी ताके इस तरह की जो बड़ी तराज़ी में जो लोग खायल हो और को कैसे जल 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 इनिशल जो केर होती है जो है कर होती है वो मुःया हो सके तो इस बात पर फोकर और मैं नरेन मूदी लगातार इस ट्राजिक इंसडेंट पर नजर बनाए हुए प्राम इस लगातार इनवाल रहें मॉनिटरिंग कर रहा है इस पूर को एंशॉर किया जा रहा है तो जाइसी बात है कि प्राइम मिनिस्ट नरे रिवोदी इस दीडिंग फॉम देख रहे हैं कि जो यह रिच्ट रिलीफ पॉपरेशन आप कह सकते हैं लेकिन अब पूरा फोकस इस बात पर शेफ्ट होता हो दिखाई दे रहा है कि जो लोग उनको प्राइम मिनिस्ट नरे रिवोदी इस समय पर उनसे इंटराक्ट करते हुए बात शीट करते हुए बिलकुल जब से इस हाथसे की खबर आई थी तब से प्रधान मंतरी नरेंद मोदी विचलित नजर आ रहे थे और लगातार इस्तिती पर अपनी पहनी नजर बनाए हुए उसके बाद इन्होंने समिक्षा बैठक भी की खुद वहाँ पर गए जाइजा भी लिया और उसके बाद लोगों तक यहां पर पहुंचने के बाद जब प्रधान मंतरी यहां पर लोगों से उनका हाल चाल भी लेते हुए नजर आ रहे हैं और कहीं जो एक कह सकते हैं जो प इस समय पर जो संबल प्रदान किया जा सके दूसरा जो लोग खायल हुए है बुरी करे से खायल हुए है उनको कैसे आट इस ट्रीक्मेंट मोहिया कराया जा सके फिनैंशल एसिस्टेंस की घोचना कर दी गई है सरकार अद्वारा और इस समय पर फूरा फोकस इस बात पर है क इस सारे से जो हैल्सकेर फसिलिटी है स्वीधा है वो घायलो को मिल सके दूसरा इस पूरे एपिसोट के दर आपे कोई भी ट्राजिक इंसिडेंट होता है जब हिट करते हैं उस पर कई बार कंट्रोल नहीं होता है क्या ओसे में पोकस इसी बात पर रहता है कि कैसे कम्युनिकेशन को दुरूस्ट किया सके और रेस्पनली पॉपरेशन को बैटर किया जा सके हमने लगाता रात सही देखा कि जो लोकल एड्मिनिस्टेशन है वो बहुत ही बारी की से नजर बनाय हुए है और अफ़ाओं का दौर गरम ना हो अफ़ाओं का बाजार गरम ना हो अफ़ेंटिक इंफमेशन दी जा रही है कम्युनिकेशन लाइन जो यह जो है नंबर इनको एक्टिवेट किया गया है उनको बकाइदा सोचल मीडिया पर और अन्य मात्यमों से उसको बताया जा रहा है ताकि जो रेलेटिव से उस पर जानकारी प्राप कर सके होता यह है कि अफ़ेंटिक इंफमेशन लगातार दी जा रही है इसकी वज़े से पानिक सिचुएशन क्रेट ना हो लोकल लेवल पर आप पाएंगे तो बेटर कोडिनेशन को करने की पूरी कोशिश की जा रही है इसमें कि इंशोर किया जा रहा है कि जो खायल है जहां जहां पर शिप् इसकी बारे में इंफमेशन उनका नाम पता पकाई दर लिखा हुआ हो और इसकी इसको एंशोर किया जा रहा है कि कैसे अस्पताल में जहां पर है उसके कैसे डेटा बेस मौजूद हो तो इकर से इन तमाम चीजों पर फोकुस रखा जा रहा है बारी किया जिसकी वज़े से एक पेटर रेस्क रिलीफ उपरेशन को अंजाम दिया जासा किया और प्राइमनिस नरेंड मोदी इस समय पर फॉस्ट हैं इन्फमेशन लेते हुए हॉस्पिटल के अंदर जहां पर वो जो खायल हुए है उन्से उन्होंने बातचीत की है मैलाओं से बातचीत की है जो भुज जीरो पर जहां पर वो मौजूद थे अब प्राइमनिस नरेंड मोदी हॉस्पिटल में आकर के उन लोगों से भी एक तरसे इंपुट ले रहे हैं जो के खायल हैं उनसे भी समझ रहे हैं क्या कुछ हुआ था जब एक्सपिटाल में आए हैं तो आपको किन-किन दिक्कतों क सामना करना पड़ा और किस तरह से आपको यहां पर हॉस्पिटल ने अड्रेस किया है इन तमाम चीजों के एक तरसे इंपुट यहां पर इन लोगों से लेते हुए जो के खायल यहां पर हॉस्पिटल में इनको पहुचाए गया है और जाहिर सी बात है इस समय पर प्राइम है उनको बेदर सुविधाय मिल सकें उस बात पर पूरा फोकस है लेकिन इस तरह के ट्राजिक इंसिदेंट की वजह क्या रही यह बड़ा सावाज है वजाई सी बात है इस पर जो हाई लेवल कमिटी है जा पर रिपोर्स नौपेगी उसमें देखना होगा कि आखिर कर यह म प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी हमेशा कही न कहीं एक बड़ा स्टेप उठाते हुए नजर आते हैं और इस हाथसे के बाद भी जब हम यह तस्वीरे देखते हैं तो कहीं न कहीं यह लगता है कि प्रधान मंतरी ने इन लोगों को अकेला नहीं छोड़ा बलकि इनके सुख दुख में प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी हमेशा साथ नजर आते हैं बिलकुल और यह लगातार हम इस बात को देख रहे हैं कि प्राइमनिस्ट नरेंद्र मोधी ग्राउंड दीरो पर जाकर के मुलाकात कर रहे हैं इससे पहले भी अगर आप रिकॉल करें गुजरात में जब ट्रैजिक इंसिदेंट हुआ था फायर इंसिदेंट हुआ था सब भी प्राइमनिस्ट नरेंद्र मोधी ग्राउंड दीरो पर जाते हैं वहां पर लोगों से मुलाकात करते हैं इससे पहले जब ओरिसा वेस्पेंग वोल के अंदर साइक्लोन हिट किया था इससे ज़र ग्राउंड जीरो पर जाते हैं और वहां पर पुली सिचूएशन को समझते हैं जो लोग इंपक्ट हुए हैं उन फैमिली से उन लोगों से बातचीज करते हैं तो यह प्राइमनिस्ट नरेंद्र मोधी का आइक वोकिंग स्टाइल है वो यहां टेली में बैठ करके प्रेज इस तो पर हम लोग देख रहे हैं अपने असामने तो ट्राजिक इंसिजेंट्स जो हुआ है उपर जो इंपक्त होता है जो एक आम आपनी होता है उनका इंटर्क्त कर रहे हैं और यह बहुत बड़ी बात होती हैं जब जब देश की टॉप लीडर्शिप जब ग्राउंड जी इस समय पर मौजूद है उनको एक सपोर्ट एक मौराल बॉस्टर तो मिलता है कि वह बहुत आए हैं और एक तर से डेश की टॉप लीडर्शिप के सामने आप जेखेंगे के वह रैस्कु रिलीफ उपरिशन को अंजाम दे रहे तो उनका तक मौराल बूस्ट होता है लेकिन जानते हैं कि यह वह समय होता है जिन लोगों ने अपने करीवियों को खो दिया इस इंसिडेंट के अंदर महाँ पर का देश की टॉप लीडर्शिप आपको देने के कोशिश कर रही है तो यह बड़ी बात उसे बड़ा जेस्चर होता है अब पिनेंशल असिस्टिक है बाद प्रधान मंत्री मोदी ने क्या कुछ कहा आई ये देखते हैं कि कल शाम को एक भेंकर हाथसा हुआ असरी वेदना में अनुभव कर रहा हूं और अनेक राज्यों के नागरिक इस यात्रा में कुछ कुछ उन्हों ने घवाया हैं जिन लोगों ने अपना जीवन खोया है ये बहुत बड़ा दर्दनाक और वेदना से भी परे मन को बिचलित करने वाला जिन परिवार जनों को इंजरी हुई है उनके लिए भी सरकार उनके उत्तम स्वास्त के लिए कोई कोर कसर नहीं छोड़ेगी जो परिजन हमने खोये हैं वो तो वापिस नहीं ले पाएंगे लेकिन सरकार उनके दुख में परिजनों के दुख में उनके साथ हैं सरकार के लिए ये घटना त्यंत घंबीर है हर प्रकार की जाँच के निर्देश दिये गए हैं और जो भी दोशी पाए गाएगा उसको सक्त से सक्त सजा हो उसे बगसा नहीं जाएगा मैं उडिशा सरकार का भी यहां के प्रशासन के सभी अधिकारियों का जिन्हों ने जिस त्वरा से इस परित्थिती में अपने पास जो भी समसादन थे लोगों की मदद करने का प्रयास किया बेहां के नागरीकों का भी रुदय से अभिरंदन करता हूं क्योंकि उन्होंने इस संकट की घड़ी में चाए ब्लड डोनेशन का काम हो जो भी उनसे बन पड़ता था बन करने का प्रयास किया है खास करके इस शेत्र के युवकों ने राद भर मेहनत की है मैं इस शेत्र के नागरीकों का भी आधर पुरवक नमन करता हूं कि उनके सयोग के कारण आपरेशन को तेज गती से आगे बढ़ा पाए रेलवे ने अपनी पूरी शक्ती पूरी वबस्ता है रिस्क्य आपरेशन में आगे रिलीव के लिए और जल्द से जल्द ट्रैक रिस्टोर हो जातायात का काम तीजगती से फिर से आए इन तीनों दुरुष्टी से सुभी चारी दुरुप से प्रयास आगे बढ़ाया है लेकिन एक दुख की घड़ी में मैं हाँ स्थान पर जाकर के सारी चीजों को देखकर के आया हूँ अस्पताल में भी जो खायल नागरिक से उनसे मैंने बात की है मेरे पास शब्द नहीं है इस वेदरा को प्रगट करने के लिए लेकिन परमात्मा हम शब को सक्ति दें कि हम जल्द से जल्द इस दुख की गड़ी से निकले मुझे पूरा विश्वास है कि हम इन गट्नाओं से भी बहुत कुछ सीखेंगे और अपनी व्यवस्थाओं को भी और जितना नागरिकों की रक्षा को प्रास्विक्ता देते हुए आगे बढ़ाएंगे दुख की घड़ी है हम सब प्रार्षना करें इन परिजनों के लिए